जम्मू और कश्मीर के डोडा जिले में हाल ही में तीन आतंकवादियों को गिरफ्तार किया गया। इन घटनाओं की पूरी जानकारी निम्नलिखित है। डोडा जिले में पिछले कुछ दिनों में आतंकवादियों और सुरक्षा बलों के बीच कई मुठभेड़ें हुई हैं। मंगलवार की रात आतंकवादियों ने भदरवाह-चट्टेरगला मार्ग पर एक संयुक्त चेकपोस्ट पर हमला किया, जिसमें पांच राष्ट्रीय राइफल्स के जवान और एक विशेष पुलिस अधिकारी घायल हो गए। बुधवार को एक और मुठभेड़ हुई जब आतंकवादियों ने गंदोह क्षेत्र में तलाशी टीम पर हमला किया। इस मुठभेड़ में एक पुलिसकर्मी घायल हो गया। पुलिस ने इस घटना के बाद चार आतंकवादियों के स्केच जारी किए और उनके बारे में जानकारी देने पर 20 लाख रुपये का इनाम घोषित किया है। डोडा जिले में हाल ही में हुई इन घटनाओं के मद्देनजर सुरक्षा बलों ने तलाशी अभियान तेज कर दिया है और अतिरिक्त सुरक्षा बलों को तैनात किया गया है। स्थानीय लोगों से अपील की गई है कि वे संदिग्ध गतिविधियों की सूचना तुरंत पुलिस को दें। इस स्थिति को देखते हुए सुरक्षा बलों को उच्च सतर्कता पर रखा गया है और संभावित हमलों की आशंका के चलते राजौरी और पुंछ जिलों में भी सघन तलाशी अभियान चलाए जा रहे हैं।